नमस्कार, Mradubhashi में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं five P M show. Show में बड़ी खबर मुंबई से, जहां अनलॉक होते ही सड़कों पर भीड़ उमड़ पड़ी। इसके अलावा बात करेंगे कि मुलायम सिंह यादव के वैक्सीन लगवाने पर उनके बेटे अखिलेश यादव क्यों ट्रोल होने लगे। लेकिन शो की शुरुआत करते हैं बड़ी खबर के साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi सोमवार शाम पाँच बजे राष्ट्र के नाम संदेश देंगे। पीएमओ ने ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी। कोरोना के समय में ये प्रधानमंत्री का राष्ट्र के नाम नौवां संदेश होगा। हालांकि Modi का संबोधन किस मुद्दे पर रहेगा ये ट्वीट में स्पष्ट नहीं किया गया है। यहां तक कि प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो की पीएमओ यूनिट को भी इस बात की जानकारी नहीं है कि Modi किन मुद्दों पर बोलेंगे। सूत्रों के मुताबिक नरेंद्र Modi वैक्सीनेशन को लेकर बात कर सकते हैं। वैक्सीनेशन के लिए लोगों में जागरूकता के साथ साथ वे इसके स्टॉक और उपलब्धता की स्थिति स्पष्ट कर सकते हैं। कोरोना संक्रमण के खतरे की वजह से करीब डेढ़ महीने तक लॉक रही मुंबई सोमवार को फिर से अनलॉक हुई। हालांकि अनलॉक होते ही मुंबई की सड़कों पर जो नज़ारा दिखाई दिया वह परेशानी बढ़ाने वाला है। शहर के खुलते ही कई इलाकों में भारी भीड़ देखने को मिल रही है। ईस्टर्न और वेस्टर्न एक्सप्रेस वे पर भी कई किलोमीटर लंबा जाम लगा रहा। इस दौरान लोग सोशल डिस्टेंसिंग के नियम तोड़ते हुए नजर आए। केंद्र सरकार एक ऐसे मैकेनिज्म पर विचार कर रही है जिसके तहत घरेलू हवाई यात्रियों को कम से कम परेशानी में यात्रा की सहूलियत दी जा सके। केंद्र सरकार इस बात पर विचार कर रही है कि जिन लोगों को वैक्सीन के दोनों डोज लग चुके हैं उन्हें देश में कहीं भी यात्रा करने के लिए R T P C R report की जरूरत नहीं होगी। अभी उन यात्रियों को R T P C R report देना जरूरी होता है जो उन राज्यों से सफर करते हैं जहां अभी भी कोविड के केस ज्यादा आ रहे हैं।
खबरों के हर पहलू पर है हमारी नजर, सलीके से दिखाते हैं हम सच्ची खबर। एक ही ऐप पर आपको मिलेगी देश दुनिया की हर खबर। हमारी सोशल वॉल के जरिए हो दुनिया से कनेक्ट। मोबाइल पर एक टैप कर फ्री में पढ़ें हमारा ई पेपर। एक टैप पर देखें इंटरेस्टिंग शॉर्ट वीडियोस। Mradubhashi अखबार के क्यू आर कोड को स्कैन कर देखें खबरें। अभी इंस्टॉल करें Mradubhashi ऐप।
एक स्टडी में दावा किया गया है कि स्वदेशी कोरोना वैक्सीन कोवैक्सीन के मुकाबले कोविशील्ड पहली डोज के बाद ज्यादा एंटीबॉडी बनाने में सक्षम है। स्टडी में पाँच सौ बावन हेल्थ केयर वर्कर्स को शामिल किया गया था। स्टडी में दावा किया गया है कि कोविशील्ड वैक्सीन लगवाने वाले लोगों में सीरो पॉजिटिविटी रेट से लेकर एंटी स्पाइक एंटीबॉडी की मात्रा कोवैक्सीन की पहली डोज लगवाने वाले लोगों की तुलना में काफी ज्यादा थी। समाजवादी पार्टी के संरक्षक और सांसद मुलायम सिंह यादव ने बयासी साल की उम्र में सोमवार को गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में कोरोना वैक्सीन की पहली डोज लगवाई। फोटो सोशल मीडिया पर आते ही उनके बेटे और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ट्रोल होने लगे। अखिलेश ने दो जनवरी को जब भारत में वैक्सीनेशन शुरू करने का ऐलान होने जा रहा था तब इसके खिलाफ विवादित बयान दिया था। उन्होंने कहा था, ये बीजेपी का टीका है, इस पर भरोसा नहीं किया जा सकता।
इसलिए मैं अभी टीका नहीं लगवाने जा रहा हूं। हमारी सरकार बनेगी तो सभी को मुफ्त वैक्सीन मिलेगी। आज के लिए इतना ही। अगले शो में फिर मुलाकात होगी देश की बड़ी सुर्खियों के साथ। तब तक आप देखते रहिए Mradubhashi न्यूज़।